नमस्कार दोस्तों, GK Sansar में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम सब बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर डिस्कशन करने वाले हैं और ये टॉपिक है वो हर परीक्षाओं में इससे एक दो प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आपको ये टॉपिक अच्छे से देखना चाहिए। और जो टॉपिक है वो है भारत की प्रमुख वन्यजीव संरक्षण परियोजनाएं। कौन-कौन सी वन्यजीव संरक्षण परियोजनाएं हमारे देश में चल रहा है उसके बारे में हम बारी-बारी से पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ-साथ बेल आइकन पे क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन पे क्लिक करने से आपको नोटिफिकेशन टाइम पे मिलेगी और आप सभी नई वीडियो देख पाओगे। और अगर किसी भी परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड काफ़ी वीडियो हमारे चैनल पे अवेलेबल है। आप जाकर एक बार हमारा GK Sansar का प्लेलिस्ट चेकआउट करें, जिससे कि आपको वहाँ वीडियो देख पाने में सहूलियत हो। और जब आपको कोई सुझाव देना हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और जब वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो देखिए, जितने भी वन्य जीव हैं, स्तनधारी हैं, पक्षी हैं, फूलों की प्रजातियां जो हैं, तो पूरे विश्व में जितना है उसका कितना प्रतिशत हमारे भारत में पाया जाता है उसके बारे में पहला, पहले थोड़ी जान लेते हैं। उसके बाद हम वन्य जीव संरक्षण अभ्यारण्य जो है या परियोजनाएं जो चल रहे हैं उनके बारे में हम जानेंगे। तो चलिए देखते हैं। भारत विश्व के प्रमुख जैव विविधता वाले देशों में से एक है, जहां पूरी दुनिया में पाए जाने वाले स्तनधारियों का 7.6%, पक्षियों का 12.6%, सरीसृप का 6.2% और फूलों की प्रजातियों का 6.0% निवास करती है। यानी कि इतने जो हैं, इतने प्रतिशत हमारे देश में प्रजातियां हैं जो कि पूरे विश्व में जितना है उसका भाग जो है यहाँ 7.6 स्तनधारियों का, पक्षियों का 12.6%, सरीसृप का 6.2% और फूलों की प्रजातियों का 6.0% निवास करती है। इन जीवों के संरक्षण के लिए भारत में कुल 120 राष्ट्रीय उद्यान, 515 वन्य जीव अभ्यारण्य, 26 आर्द्र भूमि यानी वेटलैंड्स और 18 बायोस्फीयर रिजर्व बनाए गए हैं। इसके अलावा भारत सरकार द्वारा वन्य जीव के संरक्षण के लिए कई परियोजनाएं चलाई जा रही हैं और उन्हीं परियोजनाओं के बारे में आज हम इस वीडियो में बारी-बारी से देखने वाले हैं। तो आप GK Sansar के साथ बने रहें और देखते रहें। तो चलिए पहला देखते हैं, पहला परियोजना कौन सा है और परियोजना जो है वो किस लिए विकसित की गई है, किस लिए शुरू की गई है।
तो देखिए, पहला परियोजना जो है वो है कस्तूरी मृग परियोजना, यानी मस्क डियर प्रोजेक्ट, जो कि 1970 में परियोजना शुरू की गई थी। परियोजना जो था वो उसका शुरुआत 1970 में हुआ था। और देख लीजिए, आप यहाँ पे देख रहे होंगे, आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, यही है आपका कस्तूरी मृग, ठीक है। और इसकी जो प्रजाति है वो विलुप्त होते जा रही है, तो किस कारण से, सारा कुछ इसमें हम देखने वाले हैं। देखिए, नर कस्तूरी मृग के शरीर के पिछले भाग में स्थित एक ग्रंथि से कस्तूरी नामक पदार्थ प्राप्त होता है। जो नर कस्तूरी मृग होता है उसके शरीर के पिछले भाग में एक ग्रंथि पाई जाती है जिसका कस्तूरी नाम होता है, और वो एक पदार्थ के तौर पे पाया जाता है जो दुनिया के सबसे महंगे पशु उत्पादों में से एक है, जिसके कारण लोगों के द्वारा बड़े पैमाने पर कस्तूरी मृग का शिकार किया जा रहा है और किया जाता था, ठीक है। उसी के परिणाम स्वरूप कस्तूरी मृग की प्रजाति जो है विलुप्त होने के कगार पे पहुंच गई थी। अंत में सरकार ने क्या किया कि 1970 में International Union for Conservation of Nature IUCN के सहयोग से उत्तराखंड के केदारनाथ अभ्यारण्य में कस्तूरी मृग परियोजना शुरू की थी। तो यहाँ पे एक प्रश्न उठता है कि कस्तूरी मृग परियोजना जो है वह कहाँ शुरू की गई थी? तो इसकी शुरुआत हुई थी उत्तराखंड के केदारनाथ अभ्यारण्य में कस्तूरी मृग परियोजना, जो कि 1970 में इसकी शुरुआत की गई थी। और किसके साथ मिलकर? तो किया गया था International Union for Conservation of Nature के साथ, ठीक है, उसके सहयोग से। अब अगला प्रोजेक्ट हम देख लेते हैं कौन सी परियोजना है। तो देखिए, दूसरा है प्रोजेक्ट हंगुल, जो कि 1970 में ही इसकी भी शुरुआत की गई। और देख लीजिए हंगुल किस तरह का दिखता है, आपको पिक में दिख रहा होगा, ठीक है। तो देखिए, हंगुल यूरोपीय रेनडियर प्रजाति का लाल हिरन का एक नस्ल है और भारत में इसका निवास स्थान जो है वो कश्मीर और हिमाचल प्रदेश का चंबा जिला है, ठीक है। कश्मीर में यह मुख्य रूप से दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान में मिलता है। कहाँ पे मिलता है? तो दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। और यह जम्मू कश्मीर का राजकीय पशु है। देखिए, यहाँ पे एक और प्रश्न उठता है कि जम्मू कश्मीर का राजकीय पशु कौन है? तो वह है हंगुल, ठीक है। और भारत सरकार द्वारा 1970 में हंगुल के संरक्षण के लिए हंगुल परियोजना की शुरुआत की गई थी। कब की गई थी? तो 1970 में। देखिए, अब तीसरे नंबर पे आता है गिर सिंह परियोजना, और इसकी शुरुआत जो हुई थी ये हुई थी 1972 में। गिर वन राष्ट्रीय उद्यान एवं अभयारण्य गुजरात राज्य में स्थित है, ठीक है, जो कि एशियाई शेरों के लिए विश्व प्रसिद्ध है। यह जो गिर वन है वो राष्ट्रीय अभ्यारण्य या उद्यान कह ले, ये गुजरात में है, जो कि एशियाई शेरों के लिए विश्व प्रसिद्ध माना जाता है। यह अभ्यारण्य गुजरात राज्य में लगभग 142 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। दक्षिण अफ्रीका के बाद यह विश्व का एकमात्र ऐसा स्थान है जहां शेरों को अपने प्राकृतिक आवास में रहते हुए देखा जा सकता है। ठीक है, दक्षिण अफ्रीका के बाद विश्व का एकमात्र देश है जहां पे प्राकृतिक आवास में रहते हुए देखा जा सकता है शेरों को। गिर के जंगल को वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में वन्यजीव अभ्यारण्य बनाया गया था, जबकि 1972 में इसे राष्ट्रीय उद्यान के रूप में स्थापित किया गया था। देखिए यहाँ पे एक आपको पॉइंट मिला कि गिर के जंगल को उन्नीस सौ उनहत्तर में वन्य जीव अभ्यारण्य बनाया गया था और 1972 में इसे राष्ट्रीय उद्यान के रूप में स्थापित किया गया था और सरकार द्वारा किए गए प्रयासों से अब यहाँ शेरों की संख्या बढ़ रही है। ठीक है, अब आते हैं अगला, देखते हैं कौन सी परियोजना है, तो है बाघ परियोजना, प्रोजेक्ट टाइगर, जो कि 1973 में शुरुआत की गई। और इसके बारे में हम फैक्ट जानते हैं जो कि काफी महत्वपूर्ण है। भारत सरकार द्वारा वर्ष 1973 में राष्ट्रीय पशु बाघ के संरक्षण हेतु प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी। इसके तहत शुरू में 9 बाघ अभयारण्य बनाए गए थे, जिनकी संख्या आज बढ़कर 50 हो गई है, जो 18 विभिन्न राज्यों में फैले हुए हैं। एक आंकड़े के अनुसार भारत में जो कुल भौगोलिक क्षेत्र है उसका लगभग दो पॉइंट दो एक परसेंट भूभाग पर बाघ अभयारण्य स्थित है। भारत का जितना भौगोलिक क्षेत्र है उसमें लगभग 2.21% भूभाग पर बाघ अभयारण्य स्थित है। बाघ परियोजना का उद्देश्य जो है वो वैज्ञानिक, आर्थिक, कलात्मक, सांस्कृतिक एवं पारिस्थितिकीय मूल्यों के लिए बाघों की आबादी के रख रखाव को सुनिश्चित करना और लोगों के लाभ, शिक्षा एवं मनोरंजन के लिए इसकी जैविक महत्ता को देखते हुए राष्ट्रीय धरोहर के रूप में हर समय इसकी रक्षा करना है। और बाघ अभयारण्य प्रबंधन से संख्यात्मक मानकों को सुनिश्चित करने के साथ साथ बाघ संरक्षण को सुदृढ़ करने के उद्देश्य से 2006 में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण का गठन किया गया था। कब किया गया था? तो किया गया था 2006 में। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण यानी एनटीसीए वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 में उल्लेखित कार्यों को पर्यवेक्षक या समन्वय भूमिका के साथ पूरा करने के लिए पर्यावरण मंत्रालय का एक सांविधिक निकाय है। ठीक है, वन्यजीव के अवैध व्यापार को प्रभावी ढंग से नियंत्रित करने के लिए 2007 2007 में पुलिस, वन, सीमा शुल्क और अन्य प्रवर्तन एजेंसियों के अधिकारियों से युक्त एक बहुविषयी वन्यजीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो की स्थापना की गई। साथ ही साथ विभिन्न राज्यों के मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में राज्य स्तरीय संचालन समिति का गठन किया गया है।
और बाघ संरक्षण फाउंडेशन की स्थापना की गई है। इसके अलावा बाघ संरक्षण संबंधी अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर चर्चा करने के लिए बाघ पाए जाने वाले देशों में एक ग्लोबल टाइगर फॉर्म का गठन किया गया है। ठीक है, तो आशा करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। अब आते हैं, देखते हैं कछुआ संरक्षण परियोजना, जो कि शुरुआत किया गया 1975 में। ऑलिव रिडले नामक कछुआ उड़ीसा के समुद्र तटीय क्षेत्रों में पाया जाता है। ठीक है, कौन सी? ऑलिव रिडले नामक कछुए, ठीक है, जो कि उड़ीसा के समुद्र तटीय क्षेत्रों में पाया जाता है। और ये जो है वो आपका दक्षिण अमेरिका का प्रजाति है। यह जो कछुआ है वह आपका दक्षिण अमेरिका का प्रजाति है। भारत में ऑलिव रिडले प्रजाति के कछुए विलुप्ति के कगार पर है। इस वजह से उड़ीसा सरकार ने वर्ष 1975 में कटक जिले के भीतरकनिका अभयारण्य में इनके संरक्षण के लिए योजना प्रारंभ की थी। अब देखते हैं अगला है गैंडा परियोजना। गैंडा परियोजना जो है, और ये गैंडा परियोजना जो है वो खासकर एक सींग वाले गैंडे के लिए किया गया है उन्नीस सौ सतासी में। एक सींग वाले गैंडे पूर्वोत्तर भारत के असम तथा नेपाल के तराई वाले कुछ संरक्षित इलाकों में पाए जाते हैं, जहां इनकी संख्या हिमालय की तलहटी में नदियों वाले वन्य क्षेत्रों तक सीमित है। एक सींग वाले गैंडों के सींगों की अंतर्राष्ट्रीय बाजार में काफी कीमत है, क्योंकि जो सींग होता है उससे कामोत्तेजक औषधियां बनाई जाती हैं। इस कारण इन गैंडों का अवैध तरीके से शिकार किया जाता है। परिणाम स्वरूप इनकी संख्या जो थी वो काफी कम हो गई थी। अतः भारत सरकार ने वर्ष उन्नीस सौ सतासी में गैंडा परियोजना की शुरुआत की थी। अब देखिए हाथी परियोजना के बारे में जानते हैं, प्रोजेक्ट एलिफेंट, जो कि उन्नीस सौ बानवे में इसकी शुरुआत हुई। भारत सरकार द्वारा हाथी परियोजना की शुरुआत उन्नीस सौ बानवे में एक केंद्रीय प्रायोजित स्कीम के रूप में की गई थी और इसका उद्देश्य जो था वो हाथियों, उनके आवास की रक्षा करना, मानव पशु संघर्ष की समस्याओं को हल करना तथा पालतू हाथियों का कल्याण करना था। और इस परियोजना को मुख्य रूप से तेरह राज्यों में जो है आपका आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, असम, झारखंड, कर्नाटका, केरल, मेघालय, नागालैंड, उड़ीसा, तमिलनाडु, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के साथ साथ पश्चिम बंगाल में चलाया जा रहा है। और इन राज्यों को वित्तीय एवं तकनीकी सहायता प्रदान की जा रही है भारत सरकार के द्वारा। इसके अलावा महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ को भी हाथी परियोजना के तहत लघु सहायता प्रदान की जा रही है। और देखिए हाथी की अवैध हत्या की निगरानी के लिए एक कार्यक्रम गठित किया गया जिसका नाम है माइक, जो कि 2003 में इसका गठन हुआ था। वन्यजीव और वनस्पति के लुप्त प्राय प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन द्वारा 2003 में माइक कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी। ठीक है, माइक 2003 में शुरुआत हुई और इस कार्यक्रम का प्राथमिक उद्देश्य जो था वह था अफ्रीकी और एशियाई हाथियों की अवैध हत्या के स्तरों पर नजर रखना।
और भारत के असम, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, उड़ीसा, कर्नाटक, तमिलनाडु, उत्तराखंड और केरल राज्यों में माइक कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। ठीक है, माइक कार्यक्रम जो है वो भारत के आसाम, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, उड़ीसा, कर्नाटक, तमिलनाडु, उत्तराखंड और केरल राज्य में चलाया जा रहा है। ठीक है, अब आते हैं अगला देख लेते हैं गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट, वल्चर प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट, जो कि 2006 में शुरुआत हुई इसकी। और जो देख लीजिए गिद्ध जो ऐसा है कि इसकी प्रजाति जो है काफ़ी विलुप्त होने के कगार पे पहुंच गई थी, इस वजह से सरकार ने यह फैसला लिया। तो इसके बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं। देखिए, गिद्धों के संरक्षण के लिए हरियाणा वन विभाग तथा मुंबई नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के बीच 2006 में एक समझौता हुआ था। कब हुआ था? तो हुआ था 2006 में, जिसके अंतर्गत गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई थी। और इसी परियोजना के तहत आसाम के धर्मपुर में देश का पहला गिद्ध प्रजनन केंद्र खोला गया है। तो यहाँ एक सवाल उठता है कि भारत का सबसे पहला गिद्ध प्रजनन केंद्र कहाँ खोला गया है? तो वह खोला गया आसाम के धर्मपुर में। ठीक है, और किसकी सहायता से? तो ये किया गया हरियाणा वन विभाग और मुंबई नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के सहयोग से। अब आते हैं अगला देख लेते हैं हिम तेंदुआ परियोजना। ठीक है, जो कि 2009 में इसकी शुरुआत हुई। और हिम तेंदुआ जो है खासकर बर्फीली जगहों पे रहता है, ये पेड़ पे नहीं रहता। और इसके बारे में कुछ जो तथ्य हैं वो जान लेते हैं। हिम तेंदुआ एक सुंदर लेकिन अत्यंत दुर्लभ जीव है। सुंदर देखने में सुंदर लगता है लेकिन ये बहुत ही दुर्लभ जीव है। यह जीव हिमालय की ऊंची पर्वत श्रृंखलाओं के वृक्ष विहीन स्थानों पर देखने को मिलता है। ठीक है, जो हिमालय की श्रृंखलाओं हैं, ऊंची ऊंची पर्वतें जो हैं, वहां पे जहां पे पेड़ नहीं पाई जाती उस स्थान पे देखने को मिलता है। और इस फुर्तीले वन्य जीव का शिकार इसकी हड्डियों, चमड़े और नाखून आदि के लिए किया जाता है। ठीक है, इसका जो शिकार है क्यों किया जाता है? इसकी हड्डियों के लिए, चमड़े के लिए और नाखून के लिए। और हिम तेंदुआ की घटती संख्या को देखते हुए 2009 में इसके संरक्षण के लिए हिम तेंदुआ परियोजना की शुरुआत की गई थी। और इस परियोजना के तहत पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र खोला गया है। फिर यहाँ पे एक प्रश्न उठता है कि हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र कहाँ खोला गया है? तो वह पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में खोला गया। और कब खोला गया? 2009 में। तो आशा करता हूँ ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो अपना फीडबैक के तौर पे वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर कोई आपका सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलें।